अच्छा लगा आपको किसे लगा है हमको भी बहुत इच्छा लगा खादेने बहुत तेरसी बना है हाई फ्रेंड्स वेलकम मैं चैनल और आई होब कि आप सब ठीक होंगे मैं तो ठीक नहीं हूँ क्योंकि इसे पहले वीडियो मैं आप लोगों को बताई थी कि मुझे क्या हुआ है तो मुझे आज चटपटा कुछ खाने का मन किया है तो मैं अभी साम का समय है तो चो मिल ना ही हुए हूं तो उसे को बना रही हो भी फर्स्ट बार तो फ्रेंड्स मैं सबसे पहले कडाय को गर्म कर लिया और उसमें रिफाइन ओल डाल दिया है जैसे यह गरम हो जाता है मैं इसमें हरी मीच और प्यांच को छोटे-चोटे टुक्रूम कटिंगी थी उसे डालके हलके फ् मैं इसे यह घाओ फिर मैंस में थोड़ा सखनाक Day और यह हो गया एम्डी एच मसाला क्योंकि मैंने चोमीन मसाला नहीं लाया था इसलमने इसे डाल लिया और नमक स्वादा नुसा डाल दिया फिर हो गया ये टेमेटो सोस हो गया चिल्ली सोस हो गया इसे तुनों को डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मैं फर्स्ट फर्स्ट पर बना रही हूं इसलिए मुझे उतना अच्छे साता नहीं है मैं जैसा तैसा ही ब लेती हूं और डालने के बाद में है कि मैं ऐसे अच्छे से चिलाओंगी धीरे धीरे मुझे उतना अच्छ च जलाने भी नहीं आ रहा है क्योंकि ये मेरा फर्स फर्स पर बना रही हूं नमें इसे पहले मैं कभी नहीं बनाई थी तो जैसा तैसा मैं बना रही हूँ और I hope कि आप सब को मेरा ये पसंद आएगा बनाने का तरीका तो देखिए अब मैंने दो कल्चुल ले लिया है और दोनु कल्चुल के साथ चला रही हूँ तो अब मुझे तो अच्छा ही सेंट आ रहा है तो चलिए पकने के बाद देखते हैं कि इसका से टेस्ट कैसा लगता है तो ये मेरा चोमिन जो है बनके रेडी हो गया और देखने में तो बहुत ही सॉलिट लग रहा है बहुत जारा अच्छा लग रहा है तो चलिए अब हम इसे निकालते हैं खाने के लिए सेंट सब लोग देख सकते हैं कि हम लोग चोमिन बनके रेडी हो गया खाने के लिदी निकाली है तो लोग खाक बताते हैं कि इसका टेस्ट कैसे है अब बतांगे है तो फ्रेंज हम लोग खाल लिए और खाने बहुत जारा अच्छा लगा आपको कैसे लगा हमको भी बहुत इच्छा लगे खादेने बहुत तेश्की बना है आप लोग भी कभी आईए खाने का तो चलिए हम आज का वीडियो यह प्रिंट करते हैं अगर आप लोग उनको हम लोग का बनाने का तरीका अच्छा लगा तो जादा जादा स्याद कीजिएगा लाइक कीजिएगा और यदि चैनल कफे तर्सक्राइब लेकियें तो सब्सक्राइब कर देजिएगा चलिए हम अपना वीडियो इंट करते हैं बाई